पंजाब से एक बड़ी खबर सामने आई है जहां पंजाब पुलिस की एंटि गैंग्स्टर टास्पोर्स ने लॉरंस विश्णोई और गोल्डी वराड गैंग के दो गुर्गों को पकड़ा है आरूपियों के पहचान मंदीप सिंग और जतिंदर सिंग के रूप में हुई है इसी जानगारी को सोशल मीडिया एक्स पर पुलिस महानिदेश गौरव यादव ने साजा किया था दोनों आरूपियों का आपराधिक इतिहास है और उनके खिलाफ चंडिकड़ और हर्याना में हत्या के प्रयास, जबरन वसूली, डकैती और हत्यार अधिनियम के कई आपराधिक मामले दर्ज है डीजीबी के अनुसार आरूपी मंदेप ने सिद्धू मुसेवाला की हत्या में शामिल आरूपियों को ठिकाने मुहया कराये थे साथ ही 2017 में गैंग्स्टर दीपक टीनो को भागने में मदद भी की थी पंजाब की एजी टीएफ ने व्यक्तियों को गिरफतार किया है और उनके कबजे से दो पिस्तॉल और बाराज जिंदा कार्दूस भी बरामद हुए है पुलीस के अनुसार प्रथम जाज में पता चला है कि गरफतार आरूपियों को उनके विदेशी आधकारिक आकाउं द्वरा प्रतिद्वन्दी गैंक्स्टरों की हत्याओं को अंजाम देने का काम सौपा गया था आपको बता दे पंजाबी सिंगर सिद्धूमूसेवाला का 29 मही 2022 खुमांसा के गाउं जवाहर के में गोलिया मार कर कतल कर दिया गया था उस वक्त वो बिना गन्मेन के दो दोस्तों के साथ रिष्टदार के घर जा रहे थे इस केस में पुलीस ने दो शूटर हर्याना के प्रियवर्थ फौजी, अंकित सरसा, कपल मुंडी और कशिश को गिरफतार कर लिया था वहीं दूसरी तरफ पंजाब के शूटर जगरूप रूपा और मनप्रीत मनु को पुलीस ने अटारी में इंकाउंटर के दोरान मार गिराया था इस मामले में पुलीस ने 35 से जाधा गैंक्स्टरों के खिलाफ चार्ड शीट पेश की थी इसी तरह की और खबरों के लिए बने रही है हमारे चैनल जनहिट टाइम्स के साथ